यहां जीतेगा वही जो सांत रहता है क्योंकि जब तुम सांत रहते हो तो आप पूरी परस्तिती का आगलन करते हो दोस्तो कम बोलना जितना फाइदे मंद होता है उतना फाइदे मंद कोई और आदत नहीं हो सकती जितना कम बोला जाए उतना फाइदे मंद होता है कम बोलने वाले की बात दूसरे बहुत द्यान से सुनते हैं हर एक सफल वैक्ती की आदत होती है कम बोलना दूसरे सब्दों में कम बोलना सफल वैक्ती की आदतों में से एक आदत होती है चलिए कम बोलने के फाइदे को जानते हैं बोलना एक माध्यम होता है जिसकी मदद से कोई अपनी विचार को दूसरे किसी के सामने रखता है दूसरे उसको सुनकर समझ पाते हैं हर एक इंसान को अपनी बात बोलने की पूरी आजादी होती है इसके बाद भी कुछ लोग जादा बोलते हैं, तो कुछ लोग कम बोलते हैं, हम अकसर सुनते हैं कि हमें कम से कम बोलना चाहिए, कम बोलने का बहुत फाइदा होता है, लेकिन कोई भी कम बोलने के फाइदे के बारे में जादा कुछ बताता नहीं, कम बोलने का मतलब क्या होत कम बोलने का मतलब होता है उतना ही बोलना जितना जरूरी हो कभी भी अपनी बात को उतना ही बोलना चाहिए जितना जरूरी हो या बहुत जरूरी हो जैसे अगर कोई कहे आप अपने बारे में बताए इस सवाल का जबाब ज्यादा लंबा भी हो सकता है और समानने भी हो सकता ह जो ज़्यादा बोलने वाला इंसान होगा, वो अपने बारे में सामने वाले को इतना कुछ बताने लगेगा, जिसको सुनना सामने वाले को पसंद न हो, वही कम बोलने वाला इंसान बस अपने बारे में उतना ही बताएगा, जितना सामने वाला सुनना चाहता है कम बोलने के फाइदे, कम बोलने से कई फाइदे मिलते हैं, जैसे आपकी बात दूसरे बहुत ध्यान से सुनते हैं, कम बोलकर अपनी बहुत सी सकती को बचाया जा सकता है, कम बोलने से समय बचता है, कम बोलने के कारण जादा से जादा दूसरों की बाते सुन सकते हैं, और अ सकती बच्चती हैं कम बोलने से दिमा तेज होता है अपने जरूरी काम को करने का ज़्буर में इंग हेड़ जरूरी है कर सकते हैं कि हमें कम बोणना चाहिए या फिर नहीं इसके सथ कांग हम आपस काय दिया व्यक्निач जरूर आपको सफलता के लिए प्रीरित करेगा कोई सजेशन हो तो आप कमेंट करके जरूर बताएं और अपने दोस्तों को भी शेर करें थैंक्यू